यह लोग एवरिवन कैसे आप लोग कैसे चल देख सबकी पढ़ाई एकदम बढ़ियां एकदम मज़ेदार तो माइने में संजीफ पांड है और स्वागत आपका आपका आपने प्यारे से चैनल में खूबसूरे से चैनल में जे आर कॉलेज में जो की पाठ है जे आर टुटो हैं वाले हैं बोटो और सेन्टरीफ्यूगर फोर्स फिर एफली केशन देखने वाले हैं वेल आप्डे浜 का फिर वेकल आलों hills रख न ऊसर्फिल डूडर बहुत जादा important है तो यह जो वीडियो है वह बहुत important होने वाला है तो वीडियो लास्ट तक देखो मज़ेदार वीडियो बनने वाला है और conceptually सारे चीजे तुमको समझ में आने वाले आज की वीडियो में यह चैनल को शेर करना है याद रखना उनको फटा फट यह चैनल भेजो उनको बताओ कि जे आर कॉलेज पे भाई सारे वीडियो आना चालू हो गए जूकि पहले जे आर टुटोरियल पे आते थे बट अब से क्या होंगे वो जे आर कॉलेज पे आएंगे clear बात सुन में आगे आज का वीडियो चलो तो सबसे पहली कहानी centripetal force तो जो वीडियो स्टार्ट करने वाला है उससे पहले हम लोग ने लास्ट लेक्चर में क्या देखा वो एक बार तुमको रिकॉल करा देखा लास्ट लेक्चर में कुछ बेसिक चीज हमने पढ़ी भाई displacement की कहानी हम लोग टीटा हम लोगने linear velocity पढ़ा ताइज ओमेगा इस इकोल डी टीटा बाय डीटी हाया ना फिर हम लोगने alpha पढ़ा आलफा इस नतिंग बट डी ओमेगा बाय डीटी हायां ओके यह सारे Axial Vector होते हैं यह हम लोगने देख लिया फिर हम लोगने relation देखा क्या relation देखा याज वि relation देखा, that is, alpha is equal to r, sorry, a is equal to r alpha, a is equal to r alpha, यह सारी कहानी हम लोगने अल्रेडी, last lecture में देख ली, सारी कहानी हम लोगने देख ली थी होगे, circular motion क्या होता है, यह सारा चीज हम लोगने last lecture में already complete कर दिया था, अगर अभी तक वो lecture नहीं देखा है, तो पहले जाओ, वो lecture देखो, और बाद में इस lecture पर जम करो, clear, चलो, let us start with story, आज की कहानी चालो करेंगे, आज हम लोग discuss करेंगे, centripetal force और centrifugal force, centripetal force का सबसे पहले definition, तुम लोग comment कर दो, भाई, क्या definition होता है, तुमने क्या definition पढ़ा है, ओके सब लोग, फटा-फट पहले वीडियो पॉस करो, वीडियो पॉस करने पे, सब लोग पहले जाओ, comment करो, कि भाई, comment करो, बताओ, कि तुमने क्या पढ़ा है, centrifugal और centripetal, क्योंकि obviously तुम कहीं न कहीं से पढ़ के आए हो, यह already तुमने पहले पढ़ा हुआ है, कर दिया सब लोग ने, पका, ओक, अब 90% लोग ने इसको comment किया रहेगा, कि भाई, the force acting towards center is centripetal, the force acting away from the center is centrifugal, भाई, बहुत सही है, कोई गलत बात नहीं है, सही चीज है, बट अब से जो definition है, वो थोड़ी सी upgrade हो जाएगी, वो गलत नहीं है, जो तुमने पढ़ा है, वो गलत नहीं है, बस थोड़ी सी अब upgrade हो जाएगी, भाई, होता क्या है, सेंट्रिपिटल और सेंट्रिफ्यूगल की कहानी क्या होती है, वो समझाओ, तो अगर तुमको सेंट्रिपिटल force define करना है, तो सबसे पहले, तुम्हारा जो frame of reference होना चीज़, वो inertial frame of reference होना चीज़, सबसे पहला, ओके, भाई, तुमगर inertial frame of reference में हो, inertial frame of reference, inertial frame of reference, inertial frame of reference तो obviously तुम centripetal force क्या कर सकते हो, define कर सकते हो, inertial frame of reference मतलर जहां पर तुम्हारा acceleration जो observer है, वो observer का acceleration क्या रहेगा, 0 रहेगा, अब माल लो कि मैं किसी car में बैठा हूँ, और car turn ले रही है, okay, car गोला गोला घुम रही है, और मैं बोलू कि उस car के अंदर centripetal force लग रहा है, गलत है मैं नहीं define कर सकता है कि उस car के अंदर centripetal force लग रहा है, because मैं non-inertial frame of reference में बैठा हूँ, तो अगर मैं non-inertial frame of reference में बैठा हूँ, तो मैं चाकर भी centripetal define नहीं कर सकता, हाँ, अब अगर मैं उस car से बाहर खड़ा हूँ, और कोई car turn ले रही है, और car अगर गोला गोला पहले कहा है, inertial frame of reference, अब कहानी कैसे है, माल लो कि अगर कोई body है, जो कि circular motion कर रहा, let's say this body is performing the circular motion, ओके, अब देख रहा, ये body circular motion perform किस तरह कर रहा, किस basis पर कर रहा, let's say, कि ये body ऐसा था, यहाँ से यहाँ गया, अब मैंने क्या किया, ऐसे force लगा दिया, अब ऐसे force लगा तो let's say, ऐसे force लगा दिया, body turn हो गया, let's say, यहाँ पर एक force लगा दिया, body वापस turn हो गया, अब तुम लोग अगर देखो गए, तो एक square motion करना चालू किया, अब क्या करते है, अब क्या करते है, अब ये body यहाँ से, जैसे यहाँ गया ना, जैसे यहाँ पर पहुचा यह, यहा मैंने forse लगा दिया, मतलब यह गोला गुर्णा चालू, यहाँ से मनिने force लगा दिया, ये ऐसे जारा था, यहां से main force लगा दिया, ऐसे जारा था, से yine force लगा और मनों वापस लगा दिया, गतलigent, towards centre, हमेशा उसके उपर कोई force आक्ट करेगा, उसको circle motion में गुमाने के में कहां पे inertial frame of rest में भाई सारा का सारा force सारे के सारे net force कहां पे लग रहा है उस body के ऊपर लग रहा है जैसे अगर मैं तुमको बोलू कि लेस्ट से अब यगर मैं तुमको बोलू कि भाई which force is a centripetal force तुम लोग बोलोगे सर f1 is a centripetal force and f2 is centrifugal force yes or no f1 is centripetal force f2 is centrifugal force wrong the net force acting towards center तो center की तरफ कौन सा net force लग रहा है center की तरफ net force लग रहा है f1 minus f2 उसको f1 से अंदर धक्का दे रहे हैं but f2 से बाहर भी तो जा रहा है न वो तो अंदर की तरफ total कितना force लग रहा है अंदर की तरफ total force लग रहा है that is f1 minus f2 भासना रहा है yes or no okay by total अंदर की तरफ force कितना लग रहा है that is f1 minus f2 यह कहानी यह centripetal force की और यह कहानी कब समझेगी जब तुम नौ इनर्चल ओर्परिंस की खाहनी क錯ने यहां पर खाड़ो के लिवव तह दया है के परबर ट्वर्ज सेंटर अलांग रेडियस अलांग रेडियस ओके अब नेट अगर हम लोग देखने जाए तो वाट इस दा फॉर्मूला फॉर सेंट्रीपिटल फॉर्स देख लिया है इसले में तुमको डेवेशन यहां पर इसले हम लोग यहां पर डिटेल में डिसकर्शन नहीं करेंगे हां अगर तुमको अगर है कि सब नहीं समझ में आया तुमको कमेंट करके बता देना हम लोग वो डिटेल में डिस्केशन ले लेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं हो के बट फिलाल तुमको शिरिफ याद रखना है भाई एक अगर इस दियरेक्शन में इस दियरेक्शन में एक्सलेशन भी लगेगा तो अब एक क्या है दाड़े जाता है क्या डाला जाता है करण क्या है कि भाई जो radius vector होता है, वो हमेशा outward होता है, क्या होता है, radius vector हमेशा क्या होता है, outward, और centripetal force हमेशा कहा होता है, inward, तो radius vector और centripetal force में opposite direction होता है, इसलिए minus sign डाला रहता है, और कोई minus sign का इसका कुछ दिमाग लगाने वाला और कोई चीज नहीं यहाँ पे, दरना नहीं किसा minus sign कहां से आ गया, ओके यह सिर्फ direction के लिए बात करेंगे, जब अगरों magnitude solve करेंगे, तो हम लोग यहाँ पे minus sign नहीं रखेंगे, याद रखना, जब हम लोग magnitude solve करेंगे, तो वहाँ पे minus sign नहीं रखेंगे, उतना ज्यादा, clear बासन आ रहा है, minus sign क्यों है, भाई, जो direction है, वो नाम करण वाला force है, मतलब जो भी force तुमको अंदर लग रहा होगा, भाई, जैसे मालो की, अगर हम लोग एक रसी पे बांद के यहाँ पत्थर गुमा रहे है, तो अब वो अंदर की तरफ उसको कौन force लगा रहा है, tension लगा रहा है, जैसे मालो की कोई लड़का यहाँ पे खड़ा है, ऐसे और वो ऐसा रसी से घुमा रहा है, इसको के मालो और यहाँ पे कोई तो stone है, बंधा हुआ stone है, ओके ऐसे घुमा रहा है, तो अब यहाँ पे अगर हम लोग देखने जाए, तो अंदर की तरफ, center की तरफ कौन सा force अक्ट हो रहा है, उसका tension, भाई, उस रसी force क्या हो रहा है, अंदर की तरफ act हो रहा है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि भाई, the centripetal force between earth and sun is provided by gravitational force, तो वहाँ पे centripetal force कोई नया नाम नहीं है, यह एक नाम करण है, ओके नाम करण बोले, तो भाई, कोई भी ऐसा force जो अंदर की तरफ लग रहा है, center की तरफ लग रहा है, net force, net force acting towards center is a centripetal force, is a centripetal force, clear, बास सुन में आगे everyone, पक्का कहानी सुन में है, centripetal force का, example मैंने तुमको देही दिया है, okay, मैंने example तुमको देही दिया है, कि भाई, यह example है सारी कहानी, तरफ में आ गया, चलो, next कहानी, next is a centrifugal कहानी, centrifugal क्या होता है, centrifugal के लिए तुमको frame of reference सबसे पहले change करना पड़ता है, frame of reference मतलब यहाँ पे आ जाता है, non-inertial frame of reference, non-inertial frame of reference, non-inertial frame of reference, non-inertial frame of reference की कहानी कैसे हो जाती है, भाई, यहाँ पे तुमारा जो observer है, वो खुद उस body पे बैटा है, जो body गोला-गोला घुम रहेंगे, जिसे माल लोग कि यहाँ पे circular motion हो और यह कोई तो body है, बरवा, अब यह जो body है, यह जो observer है, यह खुद body पे बैट गया है, इस body पे बैट गया खुद, अब जब body पे बैट गया है, और यह body ऐसे गोला-गोला घुमेगी, तो observer को क्या फिलोगा, जरा तुम imagine करो, तुम imagine करो कि तुम पलंखिये के उपर कि भाई, कोई तो है, जो बाहर की तरफ भी धक्का दे रहा है, और यह कब समझेगा, जब तुम उस body पे बैठ होगे, बाहर से बैठ के बता सकते हो, क्या, भाई, बाहर से खड़ा होके बोलोगे क्या, कि रोलर कोस्टर बाहर की तरफ आ रहा है, ना, तुमको तो लगेगा इस रोलर कोस्टर पर बैठ होगे, तुमको क्या लगेगा, भाई, कोई तो है, जो बाहर की तरफ धक्का दे रहा है, और यह बाहर की तरफ धक्का देने वाले फोर्स को हम लोग बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ये एक तरह का क्या है? सुदो फोर्स, इट इत अ robbery ऑल्स करने के लिए फोस प्रेसंट ओ जाता हूं टुर तुटी फिल होगा जब तुम टुम संट्रिपितल करते वो यह assets एक्पर सेथार। बाहर की तरफ को एक पोर्स सेस्ट्र आट ओर बाहर की तरफ है क्वोर्स concerti feo2k यह तुमारा आउट वर्ट पोर्स है यह तुमारा सेंट्रिफिगल पोर्स है बास मुझा रहे हैं कि नीच समझा रहे हैं और यह कब डिफाइड होगा जब बॉडी के अंदर बैठे हो तुम बरबाद जब बाडी के ऊपर बैठे हो तुम जब नॉन इंचल फ्रेम आफ यह यहां रखना तो कैसे डिफाइड करेंगे इसको डिफाइड करेंगे लाइन एक नद फोर्स Net force acting net force acting away from the center the net force acting away from the center along the radius along the radius that is very important अगर कहा निसम्जना रियत मैं सब कुछ जाएगा अब इसका formula क्या होता है सेमी formula होता है that is f c is equals to mv square by r yes or no बस यहाँ पर क्या हो जाता है माइनस हड जाता है क्यों क्यूंकि radius vector बाहर की तरह factor हो रहा है और centripetal भी बाहर की तरह factor होता है बट यह तरह का pseudo force है ध्यान देना उसका कोई source present नहीं है बहुत लोगों को लगता है एक imaginary force है ना माना imaginary नहीं है यह है महसूस होता है तुमको जैसे मालों तुम गाड़ी में बैठे हो गाड़ी right turn ले रही है तो हम left की तरफ जा रहे है तो actual में हम left की तरफ जा रहे है बट वो धक्का कौन दे रहा है left की बना सूड़ो फूर्स ओके ट्रेट फूर्स है imaginary force नहीं है दिमार्ट से यह हटा दो कि एक imaginary force ना ना इमाजनेरी नहीं है यह एक्ट्व में exist करता है उतका source present नहीं है इसको इसको सूड़ो बोला जाता है clear बास मिजारिये और यहाप अगर हम लोग देखने जा तो इसको रि और फॉर्मला बनता है मैंने तुमको बताया था फ़ाई लास्टाइम लेक्चर में रटा दिया था v is equals to r omega रट लो याद रखना मैंने रटा दिया था अब वही कहानी यहाँपे भी है यहाँपे क्या करो v के जगे r omega put कर दो तो पूट करो कि तो क्या हो जाएगा that is fc is equal to माइनस M V के जागे क्या जाएगा that is omega square R square नीचे क्या है R तो एक R-E-R cancel यह R और एक R cancel हो जाएगा बरबर तो तुमको क्या ही मिलेगा तुमको मिलेगा MR omega यह सोनो तो यह कहनी तुमको मिलेगी तो दोनों formula same है जब तुमको linear velocity दी रहे हैं इस्तमाल करो जब तुमनों angular velocity दी रहे तो यह वाला इस्तमाल करो that is fc is equal to m omega square R और यहाँ प्राजाएगा fc is equal to mv mv square by R यही सेम कहानी इसमें भी बेठेगी इसमें भी सेम कहानी बेठेगी fc का एक formula यह है formula तो यह जाद रखना शिरीव direction का और inertial frame of reference का फराखे बस और एक और formula का हो जाएगा that is fc is equals to m omega square by R यह दोनों formula है ओके formula सेमें यहाद रखना formula जब तुमनों distinguish के लिए लिखो गया तो वहाँ पे minus plus डालना मत भूलना क्योंकि वहाँ पे फिर गलती हो जाएगा distinguish करना है भाई दोनों को डिफरेंस करना मतलब दोनों में से कुछ तो अलग दिखाना पड़ेगा हाँ या ना बास सिम्में आ रहे ही नहीं सिम्में आ रहे है ओके अब याद रखना कहानी तुम लोग centripetal से भी solve कर सकते हो centrifugal से भी solve कर सकते हो decide कर लो किस से करना ओके स्टार्टिंग में ही decide कर लो जैसे जादा करके मैं प्रिफर करता हूँ मैं centripetal force प्रिफर करता हूँ the total force acting towards center ओके जो भी total force है वो देखो और वो center की तरफ लगा दो तो सारे total force acting towards center ओके मतलब जो भी तुमको force मिलेंगे वो सारे के सारे force लो all force बरबर all force और उसको बराबर कर दो किसके साथ centripetal के साथ किसके साथ centripetal force के साथ बराबर कर दो यह सब सब बैस मेठेड है थोड़ा सा simple method है centrifugal से भी solve कर सकते हो कोई problem निया है सानिये कि centrifugal से नहीं solve किया जा सकता है दोनों तरीके से समको solve किया जा सकता है centripetal से भी किया जा सकता है centrifugal से भी किया जा सकता है centripetal के लिए क्या याद रखना है the net force acting towards center is centripetal okay clear बास में आ गया yes or no चलो अब application बात करेंगे यहाँ पर कहानी बोलते हैं कि बहुत फेमस है तुम लोगने देखा रहेगा तुम लोगने विजिट किया रहेगा वहाँ गाड़ी एक कुए में घूमती है में डाया सरकुलर मोशन करती है सानो और विदाउट नीचे गिरे विदाउट नीचे गिरे वो क्या होता-एम पर सर्कुलर मोशन होता है JEFF में लेत चेख रही आःण अरे जा दही कड़िए आजा कि यह जैसाँ होगा गारा लेषर से यहां पर कोई गारी है हिए जो क्या कर रही है जो सर्कुलर मोशन कर रही है से गारिए जो क्या क्राइटेरिया है जो तुमको पता है भाई क्या-क्या चीज़े उसके उपर आक्ट होगी कौन-कौन से फोर्स उसके उपर लगेंगे यह सारी कहानी थोड़ी समझने कोशिस करते हैं ज़रा देखो तो भाई अंदर की तरफ देखो यहां पे अंदर की तरफ एक सेंट्रीपि कहानी प्रम कर लिए तो मैं एह साजीूम करूंगा कि वह तुमको आता है नहीं आता है करके बता दो फिर ने उसके perpendicular एक force लगता है that force is called as normal force तो यहाप हम लोग ने तीन force consider कर लिया एक कौन सा? भाई mg consider कर लिया that is the weight एक हम लोग ने Fs consider कर लिया that is static friction the maximum friction yes or no और एक हम लोग ने N consider कर लिया that is normal जिसको normal force बोल दो normal reaction बोल दो ओके कमजा? अब देखो कहानी कहानी स्टार्ट कहां से करना है कहानी स्टार्ट करना है भाई ट्वर्ट सेंटर तो the necessary the necessary centripetal force अगर हम लोग देखने जाए तो centripetal force तुमको कौन प्रोवाइड कर रहा है भाई नेसेसरी centripetal force centripetal force अब देखो जरह दाएगराम को ध्यान से देखो तुवर्ट सेंटर कौन सा force लग रहा है? भाई तुवर्ट सेंटर लग रहा है तुमकारा normal reaction यस हो नो तो the necessary centripetal force is provided by is provided by कौन प्रोवाइड कर रहा है? इस प्रोवाइड बाई नॉर्मल रियाक्शन हा या ना is provided by normal reaction बरबर तो मैं लिख सकता हूँ ना mv square by r बराबर है n k बरबर भाई centripetal force ही है ना mv square by r तो mv square by r बराबर है n k yes or no? ओके अब ज़रह देखो माल लो इसको equation number 1 का नाम दे दो आपके यहां पर धिहान से देखोगे तो weight किससे balance हो रहा है weight is balanced by the weight is balanced by the static friction yes हो नो तो मैं बोल सकता हूँ weight of the vehicle weight of vehicle is balanced by is balanced by weight of vehicle is balanced by किससे balance हो रहा है that is a static friction static friction quadratic friction से balance right वो चीज़ हाँ या ना ओके तो simply मàiं बोल सकता हूँ mg किससे बराबर है Fs से बराबर है mg किससी बराबर है Fs से बराबर है अब मुझे पता है भाई Fs क्या होता है हम लोगने static friction का formula पढ़ा हुआ है static friction का formula हम लोग ने पढ़ा हुआ है तो fs क्या होता है बट fs बराबर होता है mu s into n हाँ या ना by coefficient of static friction into normal reaction that is coefficient of friction into normal reaction yes or no तो simply क्या करो simply यह fs के जगे mu into n put कर दो तो तुम को क्या मिलेगा therefore mg बराबर है mg किससे बराबर है mg बराबर है fs से but fs किससे बराबर है fs बराबर है mu s into n से also जरा n देखो n किससे बराबर है भाई n बराबर है mv square by r से तो n के जगे लिख दो mv square by r तो क्या मिलेगा देखो जरा that is mg is equals to mu s और n के जगे क्या आ जाएगा n के जगे आ जाएगा that is mv square by r तो वहाँ पे mv square by r लिख दो तो mu s यह हो जाएगा that is v square तो v square rg by mu s square को उदर भेज़ दो that is root तो v is equals to under root rg by mu s और यह जो पढ़ रहा है यह यह वी जो पढ़ रहा है यह बहुत minimum पढ़ रहे है मतलब कम से कम तो इतना लगाना ही लगाना याद रखना इससे कम लगा दिया तो लफड़ा हो जाएगा यह v minimum पढ़ रहे है minimum not mix minimum mix लिख दिया मैंने minimum मतलब इतना v तो उसको देना ही देना है अगर इतना v नहीं दोगे that is under root mu r g under root mu g by r अगर इतना नहीं दिये तो क्या होगा गाड़ी नीचे सरकना चालोगी यह जो गाड़ी है यह नीचे सरकना चालोगी हाँ अगर कम से कम इतनी velocity दोगे तो गाड़ी circular motion पर maintain रहेगी भाई वो circular motion करते ही रहेगी यह आगठना clear बासन आ गई तो question कैसे पूछा जाता है question पूछा जाता है what will be the minimum velocity what will be the minimum velocity required what will be the minimum velocity required for the vehicle to travel in a circular path in a death well okay तो भाई death well में कम से कम जो velocity होती है वो कितनी होती है v minimum is equals to under root rg by mu clear बासन आ गया everyone पका ओके यह कहानी सन्च में आ गई और इस बार like यह जो notes है वो already मैं तुमको save करके तुमको पता है कि भाई jr tutorial का जो app है वो app पे upload हो जाये करेगा तो वहां से जाके तुम लोग refer कर सकते हो कोई problem नहीं यह तुमको return notes है वो तुमको वहां पे मिल जाएगा okay clear समझा हाया अगेन I am saying कि भाई इस पर dependent मत रहना खुद के notes बनाना खुद का notes बहुत जादा beneficial होता है याद रखना तो मैं हर बार सजेस्ट करता हूँ भाई खुद का notes बनाओ इसको as a reference ले लो कोई problem नहीं है clear चलो आगे कहानी देखो हर बार यहीं करना है अब समझ जाओ दिमाख में अब हमनों थोड़ा पेस बढ़ा देते हैं दिमाख में समझ जाओ भाई क्या ही करना है देखना है कि कौन तुमको centripetal प्रवाइड कर रहा है वो जो centripetal प्रवाइड कर रहा है उसकी कहानी चिपका दो बास उसके बाद अपने आप होते जाएगा अपने आप यह mathematics तो है बेसिक मर्स में मैं खरांस है पता चलावा फिजिक्स पढ़ने बेढ़े हो max ही पूरा निकल रहा पुरा पश्यिक्स में यहीैं पूरा फिदीक्स में खाली गाड़ी है लेसे इसके उपर चल रही है हाई ना तो किसी V velocity से travel करेगी है हाई ना लेसे V velocity से travel कर रही है यहाँ center है मतलब यह radius R होगा हाई ना परवर अब देखो ध्यान से समझने ही कोशिस करो विजुलाइज करो इसको चीजों को जब यह गाड़ी बहुत तेजी से speed में आएगी तो यह गाड़ी बाहर की तरफ झाए यहाँ है ना अब गाड़ी बाहर की तरफ जा रहा है मतलब there is a friction between tire and the road there will be be a static friction between tire and the tyre, आप टायर और रोड की बीच में friction आया, भई, friction उसको कहाँ गीचेगा, देखो, गाडी बाहर की तरफ जा रही है, friction उसको कहाँ गीचेगा, towards, centre, मतलब यहाँ पे, भई, towards, centre क्या लगेगा, एक, friction force लगेगा, and that friction force will provide you, centripetal force, that friction force will provide you centripetal force, क्लियर बासन ना गाया निशन ना रिवन पका का निवाई साट करेंगे okay the necessary centripetal force the necessary centripetal force the necessary centripetal force the necessary centripetal force is provided by one provide karega is provided by the necessary centripetal force is provided by one provide करेगा उसको necessary centripetal force कौन provide करेगा by frictional force yes or no the frictional force between road and tire between road and tire the frictional force between road and tire उसको क्या provide करेगा centripetal force provide करेगा मतलब मैं बोल सकता हूं mv square by r is equals to frictional force that is fs static friction लेते हैं हम लो तो that is fs okay अब मुझे पता है भाई frictional force का formula क्या होता है बट frictional force का formula होता है that is mu s into n yes or no mu is nothing but a coefficient of friction n is nothing but a normal reaction and normal reaction अगर हम लोग देखने जाए मानलो यह रोड है यह वहिकल है तो वाई नीचे की तरफ क्या लगेगा MT लगेगा और उपर की तरफ क्या लगेगा नॉर्मल reaction लगेगा मतलब is mu s mg हाय ना that is fs is equal to mu s mg अब यह fs यहां पर है यह fs यहां पर है मतलब यहां पर चिपका सकता हूं तो let's say equation 1 let's say equation 2 मैं बोल सकता हूं put the value और put equation 2 in 1 हाय ना क्या ही मिलेगा अगर मैं put करूंगा तो that is mv square by r is equals to mv square by r is equals to fs fs क्या है that is mu s mg mm गटा r उदर चला जाएगा क्या मिलेगा that is v square is equals to mu rg हाय ना ये देखो ना ये r उदर चला जाएगा तो multiply पो जाएगा ये square उदर चला जाएगा तो that is v is equals to under root mu rg and this is the most safe speed this is the most safe speed ये तुमारा सबसे safe speed मना जाता है मतलब अगर ये speed से तुमनों गाड़ी चलाओ गए horizontal curve रोड पे तो भाई ये सेफ स्पीड है किसका भाई वहिकल का किसका वहिकल का किसके उपर कर्व horizontal रोड के उपर ओके बासना ये चीज़े समझ में आई कि सेम कहानी कुछ चेंजस नहीं किया भाई हम लोग देखा कि बाई centripetal force कौन प्रोवाइड कर रहा है centripetal force प्रोवाइड कर रहा है the frictional force कहानी match की दड़ादर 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 लिखना चालू कर दिये yes or no कहानी समझ में आई की नहीं समझ में आई everyone पका हाँ या ना बताओ जल्दी yes समझ में आ गई चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आगे बढ़े आगे बढ़े हाई ना horizontal curve road हो गया अब जाएंगे bank road की तरफ यह बहुत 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 बहुतरीन कहानी है bank road अब देखो क्या होता है चाहा कर भी कभी-कभी जब गाड़ी turn लेती है तो उतना speed में आती है भाई यह safe है ना मतलब इस से ज़यदा speed नहीं बढ़ा सकते हैं, यह safe speed है, मतलब इस सबसे ज़यदा speed है, इस से ज़यदा speed बढाओ गाड़ी बोलते हैं तुमारे road से बाहर चली जाएगी, उतर जाएगी, तो obviously यह सबसे safe speed है, सबसे maximum speed है, बट अगर इस से भी ज़यदा speed मेरे को बढ़ाना है, अगर इससे भी जादा मेरे को speed बढ़ाना है less से तब क्या करना पड़ेगा उसके लिए कहानी आ जाता है bank road की क्या करते हैं बहुत बढ़ियां concept है बहुत simple concept है बहुत बढ़ियां concept है कि भाई जो road है ना road का एक edge को उठा दो जैसे तुमने देखा रहेगा formula 1 का जब racing होता रह गाँ अपने आसपास के तुमारे आसपास धार घाट होगा यह फिर तुमारे आसपास कहीं turn होगा sharp turn होगा तो आपना रोड को थोड़ा से सम उठा तुड़ाँट धर तो निया जाता है जो outer part है वह थोड़ा सा तील्ट कर दिया जाता road को मतलब road basically ऐसा हो जाता है ऐसा है तुमारा रोड़ यह रोड़ है रोड़ को थोड़ा सा एंगल दे दिया है and this angle is called as angle of banking this angle is called as angle of banking तो उटियerson point is bank road और banking off road banking off road is nothing but raising the outer edge with respect to inner edge वाई outer edge को उठाना with respect to inner edge that is called as उसको बोलते हैं हम लोग bank road क्या बोलते हैं bank road क्या बोलते हैं clear बासन में आगे everyone पक्का आप bank road क्या होता है अब what is the safe speed on the bank road अब हमने bank road तो कर दिया but bank road के उपर सबसे safe speed क्या होता है उसकी कहानी हम लोग देखेंगे bank road के उपर सबसे safe speed क्या है वो हम लोग देखेंगे clear बास नहाए yes or no ओके चलो तो same कहानी यहाँ पर एक vehicle रख देते है लेसे एक vehicle है अब यहाँ पर देखो force कैसे change होगा भाई नीचे mg लगेगा अब normal reaction ऐसा लगेगा पुछो क्यों perpendicular to the surface अब surface ऐसा हो गया ना पहले surface ऐसा था तो normal ऐसे लग रहा था बड़बर अब surface कैसा हो गया तो normal उसको ऐसे लगेगा तो normal reaction थोड़ा सा turn हो गया तो यह तुम्हारा normal reaction हो गया यह mg हो गया अब normal reaction को हम लोगो दो component में बाठना है नार्मल reaction को काखाना दो component में बाठना है तो एक component ऐसे आएगा और एक component towards center आएगा तो अगर यह theta है तो by geometry यह भी theta हो गया यह theta हो गया तो यह become an cos theta ओके तुमको अगर नहीं पता resolve कैसे करते है किती simple दिमाग लगा या करो जिस side के साथ आंगल attach है वो तुम्हारा cos component होता है जिसके साथ angle attach नहीं है वो तुम्हारा sine component होता है तो भाइग इसके साथ angle attach है that become an cos theta इसके साथ आंगल अटाच नहीं है, that become a sin theta, that become a sin theta, हाई न कहानी समझ में आ गई, अब यह रोड है, यह रोड है, यह सा रोड है, यह सा रोड दिख़रा होगा तुमको, ओके, अब सेंटर की तरफ, ट्वर्ड सेंटर, ट्वर्ड सेंटर देखो, यह सा रोड जा रहा है, ऐसा of force the graph towards other central technical atom law that is n sign theta is on to centripetal force con provide correct so the necessary centripetal force the necessary centripetal force is provided by the necessary centripetal force is provided by the horizontal component of normal by normal condona doh component of batana that is n cos theta and n sine theta the horizontal component of n sine theta so the necessary centripetal force is provided by horizontal component of horizontal component of normal reaction it is normal reaction horizontal component of normal reaction मतलब क्या यहां पर मैं बोल सकता हूँ that is mv square by r बराबर हो जाएगा n sine theta क्या है आए न ओके अब देखो n cos theta किससे balance दो रहा है n cos theta उपर की तरफ लग रहा है नीचे क्या लग रहा है n नीचे लग रहा है mg तो n cos theta किससे balance दो रहा है n cos theta balance दो रहा है mg से बराबर तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई mg बराबर हो जाएगा n cos theta से दोनों equation बन गए let's say equation number 1 let's say equation number 2 दोनों को divide कर दो जब दोनों equation को divide कर दो क्या हो जाएगा देखो जारा that is mv square by r divided by mg is equals to n sin theta divided by n cos theta कहाए ना देखो जारा कहानी भाई मास मास गेट कैंसल एन एन गेट कैंसल sign by cos क्या हो जाएगा sign by cos हो जाएगा tan और यहाँ पर आर नीचे आ जाएगा v square by r जी हो जाएगा बरबर तो इसको जड़ा उठा लेते हैं और side कर दो इसको थोड़ा सा और इसको भी उठा लेते हैं थोड़ा साइड कर देते हैं जगा बना लेते हैं लिपने लिए clear n n get cancelled sign by cos that become tan और यहां राषाए कामच अब खव हाए अ तो यहां कामारा velocity उहाए इस वहात सब्सक्राइब भी इस रूल ये क्या है, most safe speed on bank road, ये bank road की कहानी है, इसके पहले जो हम लोग ने पढ़ा था, वो horizontal road था, दोनों turn है, याद रखना, दोनों circular track है, ये भी circular track है, और इसके पहले वाला भी circular track था, बट इसके पहले वाला जो circular track है न, ये horizontal circular track है, मतलब थोड़ा सा angle में हेटा, road को थोड़ा सा angle बनाया गया है, clear बासन आ रिये, so this is the most safe speed, that is V is equal to RG tan theta, अगर किसी ने बोला, what is angle of banking, angle of banking होता है, tan inverse V square by RG, क्या होता है, theta is equal to tan inverse V square by RG, this is nothing but a angle of banking बोलते हैं, क्या बोलते हैं, angle of banking बोलते हैं, clear बासन में आ गया है, yes or no, ओके, यही से आता है यह formula, भाई यह V square हो गया, RG को नीचे लेके जा, और tan को उस तरब भेज़ दो, तो तुमको tan inverse of V square by RG मिल जाता है, clear, कहानी समझ में आई इतनी, there is a vehicle on a bank road, यह bank road की कहानी, एकदम simple कहानी, एकदम must derivation है, यह सबनो, अब इसके अंदर भी condition आता है, maximum और minimum का, ऑगे, यह जो कहानी चल रही है, यहाँ पे चल रही है, अब हो सकता है ना, गाड़ी slip करके अंदर side आए, हो सकता है ना, गाड़ी बहुत तेज भाग रही हो, तो बाहर side जाए, यह भी तो हो सकता ना, यह condition है, भाई अगर गाड़ी slow होई, तो जैसे से गाड़ी slow होगी, जैसे जैसे velocity कम होगा, radius भी कम होना चालोगा, radius कम होना चालोगा, मतलब गाड़ी कहा आना चालोगी, अंदर साइड आना चालोगी, जैसे जैसे velocity बढ़ाओगी, radius भी बढ़ना चालोगा, तो गाड़ी कहा जाएगी, बाहर की तरफ जाएगी न, तो इसके अंदर भी maximum और minimum की कहानी बैठती है एक maximum velocity कहानी बैठती है एक minimum velocity कहानी बैठती है ओके clear वो भी कहानी हम लोग यहीं पर खतम करने वाला याद रखना थुड़ासा लेंदी हो जाएगा lecture कोई प्रॉब्लम नहीं है बट क्या है वो दोनों कहानी यहीं पर हमनों खतब कर देंगे ओके छोटी-छोटी कहानी है ज्यादा दिमाक लगाने वाली कहान यहीं है clear ओके अच्छे से बहतरी तरीके सा समझ में आईगी हो कहानी है चलो मतलब जब तुमारी वेलासिटी इससे बढ़ना चालू होगी अब इससे बढ़ना चालू होगी तो भई जाना चाहे गी मतलब यहां पर हम डाइग्राम बनाए तो सारी कहानी तो सेम रहेगी यहां पर मेरा n cos theta लगेगा यहाँ पे मेरा n sin theta लगेगा यह मेरा n रहेगा नीचे मेरा mg रहेगा यह सब से मेरेगा कहानी क्या होगी देखो जरा कहानी होगी गाड़ी कहां जाएगी गाड़ी बाहर side जाना चालू करेगे क्योंकि बहुत ज़्यादा speed से travel कर रहा है भाई save speed कितना है अंडरूट ार्जिट आएंड इठा बट उससे जाधा तेज अब उससे जाधा तेज चल रहा है मतलब गाड़ी कहां जाएगा बाहर की तरफ अब गाड़ी अगर बाहर की तरफ जा रहा है मतलब अंदर की तरफ एक लगीगा friction force यहां पर कहानी आती है friction force की yes or no अब friction force आ रहा है मतलब यहां पर दो component आएगा friction force का एक आता है horizontal component और एक आता है vertical component ओके तो horizontal component क्या हो जाएगा अगर यह टीटा है तो यह भी टीटा हो जाएगा तो जिसके साथ टीटा आटाच होता है मैंने तुमको बता है that is F तो यह जाता है F cos theta और यह जाता है F तो अब अंदर की तरफ towards center अब दो force लग रहे है कौन कौन सा एन sin theta F cos theta इसलिए मैंने तुमको update कराया था कि भाई definition में update कर रो the net force acting towards center ओके अब अकेला sin theta n sin theta provide कर रहा है क्या centripetal force the answer is no अब यह दोनों मिलके तुमको centripetal force provide कर रहा है that is n sin theta and F cos theta ओके तो भाई the necessary centripetal force that is mv square by r वो कौन provide कर रहा है वो provide कर रहा है तुमको n sin theta plus that is F cos theta हाई ना समझा ओके अब देखो जरा mg देखो mg कौन वर्टिकल में कहां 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 नहीं आ रही है इसको इसको नाम देखने जाए वर्टिकल की कहां नहीं देखो जरा क्या हो रहा है ऊपर n cos theta लग रहा है तो n cos theta बराबर नीचे कौन कोन सा force लग रहा है देखो जरा F sin theta plus mg F sin theta plus mg that is the total force acting upward is equal to the total force acting downward so by total force upward में कौन सा लग रहा है n cos theta और downward में कहां लग रहा है that is F sin theta plus mg अभ यहां से mg नी काल लो F sin theta को इधर भेज़ दो क्या मिलेगा mg is equal to F sin theta इधर चला जाएगा that is n cos theta minus F sin theta हाई ना इसको नाम देदो equation number 2 इसको क्या नाम देदो equation number 2 अब क्या करो भाई ये दोनों को divide कर दो जब तुम दोनों को divide कर दोगे तो क्या ही मिलेगा तुमको that is mv square by r mv square by r whole divided by mg is equal to यहां पर क्या जाएगा that is n sin theta plus F cos theta divided by n cos theta minus F sin theta हाई ना अब देखो F क्या है F है मेरा frictional force यह सौनों F क्या है F तो frictional force है ना frictional force can be written as उसको मैं लिख सकता हूँ ना mu into n यहां से यह n और यह m cancel कर दो बरबर यह m और यह m cancel कर दो क्या मिलेगा that is v square by r g is equals to यह mu को f क्या लिख सकते है mu times n that is n sin theta plus mu n cos theta divided by यहां पर आ जाएगा n cos theta minus mu n sin theta हाई ना भाई F का formula मेरे को पता है F का formula क्या होता है F is equals to mu times n होता है ना तो यह यहीं पर वही किया है भाई F के जगे क्या कर दिया F के जगे mu n लिख दिया हाई ना अब देखो ज़रा इसमें से common आएगा n common आएगा तो n common मतलो, cos theta भी common लें लो तो यहांसे पुरा का पुरा common लें लोगे तो क्या मिलेगा देखो जरा भाई पुरा का पुरा common लें लोगे तुमको मीलेगा that is V square by R g is equals to V square by R g क्या मिलेगा V2RG यहाँ से पूरा पूरा N cos theta से डिवाइड कर दो तो यहाँ पर N cos theta से डिवाइड करोगे तो N N cancel हो जाएगा sin by cos हो जाएगा tan तो यहाँ पर आजाएगा tan theta बरबर प्लस mu अब N cos theta से डिवाइड हो जाएगा तो क्या जाएगा tan theta plus mu गायब और sin theta divided by cos theta that become tan theta अब यह RG को इदर भेज़ दो तो V square is equals to RG in bracket tan theta plus mu whole divided by 1 minus mu tan theta हाएगा और यह V square को वहाँ भेज़ दो क्या हो जाएगा that is V is equals to under root RG और as it is bracket that is tan theta plus mu whole divided by 1 minus mu tan theta हाएगा यह maximum की कहानी मैंने तुमको बता दी यह maximum की कहानी है by maximum की कहानी कब जब जब क्या होगा जब तुमारा velocity is greater than RG tan theta होगा तब इसका maximum limit होगा यह V max है क्या यह V max इसको V max लिख दो यह V max है बर-बर ओके इसके बाद V minimum भी है V minimum कब होगा जब velocity इससे कम होगा जैसे अगर हम लोग देखने जाएं तो V minimum कहानी क्या होगी V is less than under root RG tan theta अब जैसी velocity कम हो जाएगी जब देखो तो velocity कम हो जाएगी तो गाड़ी कहाना चालोगी अंदर आना चालोगी अब गाड़ी अंदर आना चालोगी तो जब बताओ friction force कहा लगेगा friction force लगेगा उपर अब friction force उपर लगेगा तो same कहानी खाली इसका diagram चेंज हो जाएगा कैसे चेंज होगा देखो ज़रा समझा देता हूँ देखो यह समझाऊंगा मैं derive तुम लोग करोगे सब लोग derive करोगे photo लोगे और मेरे को instagram पे dm करोगे या फिर tag करोगे यह चीज याद रखना तूरंथ ही तूरंथ practice होना चीए तो diagram मैं समझा देता हूँ diagram समझाने के लिए कोई problem नहीं है यह तुमारा गाड़ी भाई n cos theta तो उपर ही लगेगा कोई problem नहीं है n sin theta भी अंदर लगेगा कोई problem नहीं है यहाँ पे n लगेगा कोई problem नहीं है नीचे mg लगेगा कोई problem नहीं है अब गाड़ी कहा आ रही अब नीचे आ रही है तो friction उसको कहां घीचेगा friction उसको घीचेगा उपर अब friction अगर उपर घीचेगा तो यहाँ पर component यह टीटा है न भाई यह अगर टीटा है तो यह भी टीटा होगा तो यह हो जाएगा मेरा F cos theta और यह हो जाएगा मेरा F sin theta बरबर तो अब towards net force देखो towards center net force अंदर की तरफ of net force कौन सा लग रहा है that is N sin theta minus F cos theta यहाँ पर दोनों balance हो रहते यहाँ पर N sin theta भी अंदर की तरफ लग रहा था F cos theta भी अंदर की तरफ लग रहा है तो दोनों को add किया बरबर यहाँ पर क्या हो रहा है देखो ज़रा यहाँ पर N sin theta अंदर की तरफ लग रहा है F cos theta भाहर की तरफ लग रहा है तो total net force अंदर की तरफ कितना लग रहा है total net force अंदर की तरफ लग रहा है that is N sin theta minus F cos theta बासन में आ रही है यहाँ पर यह देख लो भाई MG किससे balance दो रहा है यह तुमको centripetal force देगा क्या देगा centripetal force देगा MG किससे balance हो रहा है तुमारा MG balance हो रहा है that is N cos theta plus F sin theta N cos theta plus F sin theta यह सुनो तो यहाँ पर आ जाएगा that is N cos theta plus F sin theta दोनों को divide करो वापस N cos theta से divide कर दो MM काटो same कहानी same इसकी तरह कहानी Все the thing order यहाँ पर plus हो जाएगा बस इतना ही change है बाकी कोई change नहीं है यहाँ पर plus हो जाएगा यहाँ पर plus है तो minus हो जाएगा यहाँ पर minus है तो क्या हो जाएगा फ्लस हो जाएगा तो यह formula मिरको चाहिए तुम लों लों से This is the homework for you guys Homework करो मेरे को Instagram पर tag करो या फिर DM करो, अगर correct है तो मैं thumbs up कर दूँगा, कोई problem नहीं है, okay, clear, समझा everyone, this is nothing but bank road की कहानी, यह हम लोग ने bank road, याद रखना है, यह applications पढ़ रहे हैं हम लोग, तो पहला application हम लोग ने कौन सा देखा, पहला application हम लोग ने देखा, death well का, यह हमारा death well की कहान तो यह कहानी लगाना, यह कहानी कब आएगा, जब maximum की बात होगी, भाई, V max की कहानी आएगी, तो यह वाला derivation करना, और V minimum का आएगा, तो यह वाला कहानी, okay, इसके अंदर derivation तुमको खुद को करना है, मैंने तुमको समझा दिया कैसे करना है, यह solve करो खुद से, try करो, आ अगर आज का वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, चैनल पर फर्स टाइम आया, तो सस्क्राइब जरूर करेना, और अपने दोस्तों को जरूर से शेर कर देना, क्योंकि बहुत इंपोर्टेंट है, यह याद रखना, तुमको पता है कि बहु करते हैं, आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.